हेलो गाइस, हम आ गए हैं फिर आपसे मिलने एक नई रेसिपी के साथ। तो चलिए जान लेते हैं आज की रेसिपी क्या है। आज हमारे Allahabadi Zayka में बनने वाला है मसाला ग्रेवी chicken. तो चलिए हम सामग्री जान लेते हैं। यहाँ पे हमने कढ़ाई रख दिया है जिसमें हमने ऑयल गरम करना रख दिया है। यहाँ पर हमने मस्टर्ड ऑयल लिया हुआ है और ये प्याज आप देख सकते हैं, प्याज को हमने पेस्ट नहीं किया है, ऐसे टुकड़ों में काट लिया है। ये चार बड़े प्याज है गाइस, ऐसे आप देख सकते हैं, ऐसे ही आपको काटना है। और यहाँ पर कुछ खड़े मसाले लिए हुए हैं हम, आप देख सकते हैं। इन सभी मसालों को हम अदरक लहसुन के पेस्ट के साथ पीसेंगे। और ये तेज पत्ता है और रेड चिल्ली है, दो सूखी लाल मिर्च। और ये घर पर ही मैंने सारे मसालों को बनाया हुआ है, स्टोर करके रखा है। आपको इसका मसाले की रेसिपी चाहिए तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा। सारे खड़े मसाले, धनिया पाउडर सबको हमने भूंज कर पीस कर एयर टाइट डिब्बे में हमने रख लिया है, तो हम वही यूज कर रहे हैं। तो गाइस चलिए बनाना शुरू करते हैं। ऑयल हमारा गरम हो गया है, आप देख सकते हैं। गाइस आप देख सकते हैं तेल हमारा गरम हो गया है। हम तड़का देंगे तेज पत्ता और दो लाल सूखी मिर्ची से। चलिए हम तड़का देते हैं। अब हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। आप सारी सामग्री को chicken के हिसाब से लीजिएगा गाइस। हमने एक किलो chicken लिया हुआ है। हम एक किलो chicken की रेसिपी आपको शेयर कर रहे हैं। आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, कम भी ले सकते हैं। chicken के हिसाब से अपनी सारी सामग्री को कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने स्वाद के अनुसार भी। अच्छे से हमें मिक्स कर देना है। हमने मिक्स कर दिया है। अब हम छोड़ देते हैं इसे लाल होने के लिए। आप देख सकते हैं गाइस, प्याज हमारी गोल्डन ब्राउन हो गई है। हमने स्लो फ्लेम पर प्याज को गोल्डन ब्राउन किया है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आया है। आपको भी स्लो फ्लेम पर ही प्याज को गोल्डन ब्राउन करना है। अब चलिए हम इसमें chicken ऐड करते हैं। यहाँ पर हम chicken ऐड करेंगे।
अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है और गैस हमें तेज कर देना है। अब chicken डालने के बाद हमें गैस को हाई फ्लेम पर रखना है और अच्छी तरह से हमें मिक्स कर देना है।
हम्म। कौन
आप देख सकते हैं गाइस, हम chicken को अच्छी तरीके से मिक्स कर रहे हैं।
कौन सा?
आप देख सकते हैं गाइस, chicken को हमने अच्छी तरीके से प्याज के साथ भूनना है। मिक्स करके हम इसे छोड़ देते हैं चार से पाँच मिनट के लिए इसी तरीके से। आप देख सकते हैं गाइस, प्याज के साथ हमारा chicken अच्छी तरीके से भुन गया है। अब हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट और जो भी हमने आपको खड़े मसाले बताए थे गाइस, आप देख सकते हैं लहसुन अदरक के साथ हरी मिर्च के साथ हमने सारे खड़े मसाले को पीस लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे। अच्छी तरह से हमें चला लेना है। अब मसालों को मिक्स कर देना है chicken में। तेज आंच पर ही हमने रखना है chicken को। देख सकते हैं आप कितनी अच्छी तरह से हमने मिक्स कर दिया है। अब हम इसे पाँच से सात मिनट हाई फ्लेम पर भूंजेंगे। बीच बीच में हमें चलाते रहना है, इस चीज़ का आपको ध्यान देना है।
आप देख सकते हैं गाइस कितने अच्छे तरीके से हमारा मसाला भुंज गया है। इसको अच्छी तरह से हम चला लेते हैं। गैस को हमें धीरे बिल्कुल भी नहीं करना है और ना ही हमें ढककर पकाना है गाइस। अगर हम ढककर पकाएंगे तो हमारे chicken के ये जो पीस आप देख रहे हैं ये फटफट जाएंगे, इसलिए हमें ढककर नहीं पकाना है। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। एक चम्मच हम नमक ऐड कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। मिक्स कर देते हैं। चार पाँच मिनट इसे और हम तेज आंच में भून लेते हैं।
ठीक है।
आप देख सकते हैं गाइस हमारा मसाला अच्छी तरीके से भून गया है, तेल भी ऊपर आ गया है, कितना बढ़िया कलर आया है आप देख सकते हैं गाइस। अब हम इसमें सारे मसाले घर के बने हुए हमने आपको बताए थे, पानी डालकर हमने इसको भिगो दिया था। अब हम इसमें ऐड करते हैं। सभी मसालों को हमने chicken में डाल दिया है। अब अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। गैस को हमें तेज ही रखना है गाइस। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने गैस तेज ही रखकर भूंजा है chicken को। अब हम मसालों में मिक्स करके भूंज लेंगे। देख सकते हैं आप, हमने सभी मसालों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है गाइस। अब हम इसे पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ देते हैं, ढक देते हैं। अब हम गैस को धीरे आंच में करके मसाले को भूंजेंगे। आप देख सकते हैं गाइस कितना बढ़िया तरीके से हमारा मसाला भूंज गया है, तेल सारा ऊपर आ गया है। इसको हम चला लेते हैं। देखिए गाइस कितना बढ़िया कलर आया है। दो मिनट के लिए इसे हम और पकाएंगे धीरे आंच में और लाल होने देंगे।
आप देख सकते हैं गाइस, मसाला हमारा अच्छे तरीके से भुंज गया है, तेल भी सारा ऊपर आ गया है। आप चाहे तो इसे ड्राई भी खा सकते हैं, ड्राई भी रख सकते हैं, आप चाहे तो इसमें ग्रेवी भी कर सकते हैं। इसको हम चला लेते हैं। बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है इसमें से मसालों की।
पीछे करते हैं
आप पीस देख सकते हैं, पीस हमारा बिल्कुल भी टूटा नहीं है क्योंकि हमने इसे खोल कर पकाया है। आप भी खोल कर ही पकाइएगा, ढककर बिल्कुल मत पकाइए। चलिए अब हम इसमें पानी ऐड करते हैं।
When
आप देख सकते हैं
Yes.
Gravy आप अपने हिसाब से रखिएगा गाइस। अच्छी तरह से इसे हम मिक्स कर लेंगे और तेज़ आंच में हम इसे बॉईल होने देंगे। पाँच से सात मिनट ही हमें बॉईल करना है क्योंकि chicken हमारा गल गया है। ऐसे ही अब हम इसे छोड़ देते हैं बॉईल होने के लिए पाँच मिनट के लिए। आप देख सकते हैं गाइस, हमारी ग्रेवी बॉईल हो गई है कितने बढ़िया तरीक़ों से, कितना बढ़िया इस पे तेल पूरा ऊपर आ गया है। chicken के जो पीस हैं हमारे काफ़ी अच्छे तरीके से गल गए हैं और तेल भी पूरा ऊपर आ गया है। चलिए अब हम इसे चला लेते हैं। आप देख सकते हैं पीस, आप देख सकते हैं गाइस, देखिए बिल्कुल भी टूटी नहीं है क्योंकि हमने इसे ढककर बिल्कुल भी नहीं पकाया है। अच्छी तरह से हम चला लेंगे। आप देख सकते हैं गाइस, chicken हमारा अच्छी तरीके से बॉईल हो गया है। ग्रेवी आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया तरीके से बॉईल हो गई है। इसमें तेल भी सारा ऊपर आ गया है और इसमें जो भी हमने मसाले ऐड किए थे उसकी बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। आप देख सकते हैं ग्रेवी देख सकते हैं आप कितनी बढ़िया एकदम गाढ़ी गाढ़ी है। इसको हम चला लेते हैं अच्छी तरीके से। chicken भी हमारा पक गया है। आप chicken के पीस को देख सकते हैं गाइस, बिल्कुल भी टूटे नहीं है। क्यों? क्योंकि इसको हमने ढककर बिल्कुल भी नहीं पकाया है। अब चलिए हम गैस को कर देते हैं बंद और हम chicken को कर देते हैं सर्व।
आप देख सकते हैं गाइस, chicken को हमने सर्व कर लिया है। आप ग्रेवी देख सकते हैं कितनी बढ़िया गाढ़ी गाढ़ी है। अब हम इसे धनिया पत्ते से गार्निश करेंगे। कैसी लगी मेरी ये रेसिपी गाइस, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और मेरी ये रेसिपी आप ज़रूर बनाइए, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। masala chicken हमारा बनकर रेडी हो गया है। अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो आप YouTube channel को मेरे ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, मेरे चैनल को शेयर करिए, कमेंट करिए और मेरी रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करिए। फिर मिलते हैं हम आपसे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।